शहर की ताजा खबरे देखने के लिए इन्वी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले दिगरस नगरपालिका की ओर से शहर में स्वास्त जाच मुहिम चलाए जा रही है जिसके तहट घर घर पहुँच कर लोगों के स्वास्त के संधव में जानकारी बटोर रहे है विविन्न विद्याले के शिक्षकों और नगरपाली का कर्मचारियों को जन्ता के ओर से अच्छा सही होग भी मिल रहा है कोरणा संक्रमन की चपेट से लोगों को बचाने के लिए केंद्र और सभी राज्यों की सरकारे हर संभो प्रयास कर रही है ऐसे में महाराष्र राज्यके निर्देशों के तहत डबलियो एचो दुद्वारा जारी स््वास्त्र समधी सुचनाओ के मद्यनसर नगरपाली का महानगरपाली का प्रशासन सतकता दिखा रही है दिग्रेश शहर में वैसे तो हर मुहले के लेस्वास्त जाच मुहिम का आगाज कर दिया गया है ऐसे में अब स्तानिय विद्यालों के शिक्षकों की मदद भी इस काम में ली जा रही है इस मुहीम के तहट शनिवार को मोती नगर परिसर में घर घर जाकर स्तानिय नागरिकों के स्वास्त का परिक्षन कर नाम और पते के साथ जानकरी ली गई इस दोरान लोगों से उनके परिवार में शामिल सदस्त की संख्या, बीमारी के लक्षन सहित, घर में आये महमान तथा घर से बाहर किसी अन्य गाउ या शहर में गए लोगों के संधव में पूश्ताज की गई इस दोरान इंफ्रारेड थर्ममेटर गंस से नागरिकों के शारिरिक तापमान को भी दर्श किया गया, इस दोरान शिक्षकों ने इस मुहीम और स्वास्त जाच प्रक्रिया के बारे में इन्बीस या नियूस से जानकारी साजा की नगर परिशयद दिग्रस के दोरा यहां पर कोविड-19 के लिए मोति नगर में शर्व किये जा रहा है तो इसके लिए हमने आज से ही शुरुत किया है आज जहां कि मोति नगर के बहुत से इलागी के शर्व करने के बाद में बहुत से लोगों ने अच्छा को आपरेट किय जानकरी रखते हैं हुआ उक्सिमेटर की उसके गधर में किसी को खासी सरदी खासी या कोई और दिते बीमारी है कि यह सारी जानकरी है हुआ उन leher और उसके बाद में उनके घर में कोई गर्भोती महीला है किसी बाद में पिशले 15 का द्वारा दी गई स्वास्ते जाच की जिम्मदारी निवाते हुए इन शिक्षकों ने लोगों को कुरोना संक्रमन से खतका और परिवार का बचाओ करने की भी ताकित करते हुए लोगों के दीलों में बैठे डर को दूर करने का प्रयास किया और लोगों ने भी उन्हें उ NBCN News के लिए जुवेर खान की रिपोर्ट